बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस लेक्चर के अंदर जो हम काम करने वाले हैं वो है रिलेटेड टू Machine Learning की वेब ऐप कैसे बनानी है। वेब एप्लीकेशन streamlit के थ्रू हम पहले भी बना चुके हैं और अब Machine Learning की एक ऐप बनाएंगे solely using our prompt engineering methods जो हमने सीखे हैं पिछले दिनों, और इन मेथड्स को यूज़ करके हम ऐप, एक ऐप को फाइनलाइज करने वाले हैं। प्रॉम्प्ट हम बाकायदा लिखेंगे पहले मार्कडाउन के अंदर, फिर उसे कॉपी पेस्ट करेंगे इनसाइड ChatGPT version 4। और ये ChatGPT plus का अकाउंट अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है, you can buy that from us because we are actually selling this shared account for 2000 Pakistani PKR per month. और ये हम आपके लिए कर रहे हैं, otherwise you can also buy for $22 online. अब हम सीखते हैं जी किस तरीके से हमारे पास ChatGPT की ऐप, ChatGPT से हम ऐप्स बना सकते हैं यूजिंग प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग। और इस ऐप का पहले हम लेआउट तैयार करेंगे। मैं स्क्रीन पे आपको लेके जाता हूँ। आ, हमारी ऐप का नाम है zero three M L M L underscore app, और इसके अंदर मैं पहले वर्क फ्लो बनाऊंगा, work flow dot draw dot I O. ये इसकी एक्सटेंशन मैंने आपको पहले भी बताया, ड्रॉ आई ओ है, not draw dot I O, draw I O. So यहाँ पे हमारा पूरा वर्क फ्लो चलेगा कि हमारी ऐप किस तरीके से बनने वाली है और इस ऐप के अंदर कौन-कौन सी खसूसियात जो हैं हम लेके आने वाले हैं। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले एलिमेंट्स ऐड करूँगा ताकि हम इस ऐप का वर्क फ्लो तैयार कर सकें। सो सबसे पहले मैंने ये वाला एलिमेंट ऐड किया and from here we are going to write कि हमने क्या-क्या करना है। सबसे पहले एम क्या है ऐप का, ठीक है। एम के अंदर मैं ये लिखता हूँ, a machine learning app helping to select the best model based on regression और क्लासिफिकेशन, ठीक है, और फिर इसके बाद फाइन ट्यूनिंग द मॉडल, ठीक हो गया, यानी कि हाइपर पैरामीटर ट्यूनिंग। ये तीन एम है। हमने एक ऐप बनानी है जिसके अंदर हम Machine Learning का टास्क कर सकें और उसके एम्स ये हैं कि हमारे पास हम ये वाले काम कर सकें जो मैंने यहाँ पे लिखे हैं। मैं इसको लेफ़्ट अलाइन कर लेता हूँ और इनको मैं बुलेट पॉइंट्स दे देता हूँ अगर यहाँ पे अवेलेबल हुए, and not here, I don't see the bullet points, okay, बहरहाल ये रहे, और ये तो काफ़ी बड़े हो जाएंगे ऐसे, but it's fine, we can actually do it like this. ये हमारे जनाबे वाला एम्स हो गए, बल्कि बुलेट पॉइंट्स रहने नहीं दिए, बहुत ही कम ख़राब हो रहे हैं। ये एम्स हो गए। सो हमने अब काम करना है किस तरीके से हमने आपको लेके चलना है। सबसे पहला काम मैं यहाँ पे लिखूँगा अपना पहला टास्क, जो हमारा टास्क है वो होगा जनाब सबसे पहले लोड द डेटा। हमने डेटा को लोड करना है।
और अपलोड द डेटा। अगर कोई बंदा लोड नहीं करता, सिर्फ व्यू करना चाहता है, then we can provide example data. Example data का हम बटन देंगे वहाँ पे, ठीक है। और जब हम एग्जाम्पल डेटा की बात कर रहे हैं, at the mean time we are then asking, asking for the features and targets, ठीक है। फीचर्स एंड टारगेट्स की बात करेंगे, लेकिन उससे भी पहले ज़ाहिर बात है अब आपको समझ आएगी कि किस तरीके से आप डिफरेंट किस्म की ऐप्स को देख सकते हैं। फीचर्स एंड टारगेट से पहले हम क्या करेंगे, यहाँ से भी पहले इसको मैं कंट्रोल डी करके ऐसे कर लेता हूँ and I can fix that here. इन्हों डिलीट ही करो। यहाँ पे हम यहाँ पे, अ, check the column names and data types, data types और उनके कॉलम के नेम ले देखेंगे। फीचर और टारगेट उससे पूछेंगे कि किसको प्रेडिक्ट करना है किसको नहीं करना, ठीक है। पूछने के बाद हम फिर प्री प्रोसेसिंग करेंगे। प्री प्रोसेसिंग जिसमें हम क्या करेंगे, नल वैल्यूज़ को, null values imputation and then इसकी बजाय ये वाला हो जाता तो बेहतर था। ओके, मैं यहाँ पे इसको ऐसे रख देता हूँ। नल वैल्यूज़ इम्प्यूटेशन हो गया हमारे पास प्री प्रोसेसिंग के अंदर, नल वैल्यूज़ इम्प्यूटेशन हो गया। देन हमारे पास दूसरा काम है, दूसरा क्या होगा, encoding date, feature encoding, coding, फिर आ जाएगा जी फीचर सिलेक्शन। फीचर इनकोडिंग के बाद इनवर्स ट्रांसफॉर्म भी हमने एंड पे करना है, ट्रांसफॉर्म भी करना है, ठीक है। ट्रेनिंग, फीचर सिलेक्शन हो गया। फिर इसके बाद कुछ और भी हम कर सकते हैं, बट अभी के लिए इतना ही मैं लिखता हूँ ताकि हम ज़्यादा भी एक्सपेंस, अ, इसको एक्सटेंसिव ना बनाएं। Then we will ask for select the model. और फीचर सिलेक्शन के बाद जब हम टारगेट और ये वाले वेरिएबल्स लेंगे, then at that point we have to find if the problem is problem जो है हमारे पास वो रिग्रेशन की है और क्लासिफिकेशन की है, ठीक है। यहीं पे हम डेटा टाइप को देख के ही पता लगा लेंगे। देन हमारे पास select the models from all regressor और classifier models, this will based on the point of selecting target variable, ठीक है। तो हम ये सिलेक्ट करेंगे कि हमारा टारगेट वेरिएबल क्या है और उसकी बेस पे ये सारा मॉडल हमारा चलेगा, राइट। फिर हमने add the evaluation matrix based on the problem, print the evaluation matrix and select the best possible call, uh, model with multiple hyperparameters, ठीक है। सो जितना भी हमने कुछ सीखा है ना, उनमें से ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट हमने इसके अंदर लिखने हैं ताकि हमें पता चल जाए। फिर ask the user for input data based on sliders and predict the output of target variable with accuracy with respect to matrix, right जी। ओके, तो ये हमारा पूरा एक फ्लो है जिसके अंदर हमने चीज़ें लिखी हैं। अब इस फ्लो को हम एक प्रॉम्प्ट के अंदर कन्वर्ट करने वाले हैं और जब भी एक ऐप बनाएं उसका मार्कडाउन का प्रॉम्प्ट लिखें, प्रॉम्प्ट डॉट मार्कडाउन। अब इसके अंदर हम प्रॉम्प्ट लिखेंगे अपना जो हमने यहाँ पे वर्क फ्लो के अंदर सेव किया, ठीक है। मैं यहाँ पे इसे कॉपी करता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ, यहाँ पे इसको मैं कह देता हूँ प्रॉम्प्ट, यहाँ पे मैं प्रॉम्प्ट लिखता हूँ, यहाँ पे हे चैट जीपीटी। अब ये प्रॉम्प्ट देखिएगा, आपको यहीं से समझ आ जाएगी कि हमने किस तरीके से लिखना है। Hey chat GPT, act as a as an application developer expert ठीक है, इन python यूजिंग streamlit, ठीक है। पहले हमने उसकी इसको जॉब बता दी, अब क्या करना है, ये हमें प्रॉम्प्ट ही बता रहा है कि कैसा लिखो। And build an a machine learning application using scikit learn. हमने पहले बता दिया कि साइकिट लर्न को यूज करके एक ऐप बनाओ। अब हमने क्या करना है, विद द फॉलोइंग वर्क फ्लो, ठीक है। अब हमने पॉइंट्स के अंदर वर्क फ्लो यहाँ पे बताना है, सही है। हमारा पहला क्या है, ये हमारे एम्स हैं, ठीक है, ये हमने पहले बता दिया, based on model fine tune करना है और so on so forth. Load the data, okay, ask the user to upload the data, ठीक है, डेटा सेट। यहाँ पे अब हमने स्पेसिफाई करना है in C S V, X L S X, T S V और एनी पॉसिबल डेटा फॉर्मेट, ठीक है। अब हमने आगे क्या करना है, if the user do not want to upload the data, then provide, then provide a default dataset selection box. This selection box should download the data from sns.load dataset function. Function. The data set should include Titanic, tips और iris. सिर्फ मैं तीन पे रख रहा हूं, ठीक है। अब यहां पे हमारे पास एक और ऑप्शन आ गई, यहां पे हमने कहना है ask a user if he wants to upload the data or use the example data, right? पहले हमने पूछना है यूजर से, सबसे पहला काम। और इससे भी ऊपर क्या है, greet the user with a welcome message and description of the application. Then ask the user if he wants to upload the data or use the example data. If If the user select to upload the data, show the uploader section on the sidebar. ठीक है जी, यहाँ पे हमने बता दिया। Then if the user do not want to upload the data set, then provide a default data set selection box on the sidebar. Right? Data आ गया हमारे पास। अब अगला काम क्या है? Check the column names and data types. Print the basic data information such as column names, data, uh, so हम ऐसे करेंगे such as data print, such as data head, data shape, data description, data info and column names. Simply, ठीक हो गया। तो हमारे पास बेसिक इंफॉर्मेशन आ गई। Then asking for the features and target, we have to find the problem, right? Then ask from user, from the user to select the column, columns as features and also the columns as target. Identify the problem if the target column is a continuous numeric column, then print the message that this is a regression problem. Otherwise, print the message this is a classification problem. Right? सातवां नंबर हो गया। अब हमने क्या किया, अपना प्रॉम्प्ट लिखते जा रहे हैं। अब हमने क्या करना है, then pre-process the data. If the data contains missing values, fill the missing values with the mean of the column. हम यहाँ पे लिखेंगे fill the missing values with iterative imputer function of scikit-learn, right? If the features are not in the same scale, then the feature using the standard scaler function of the scikit-learn. If the features are categorical variables, then encode the categorical variables using, मैं यहाँ पे label encoder लिख देता हूँ, label encoder function of scikit-learn. Please keep in mind to, समझ आ रही है जी बात की? बोर तो नहीं हो रहे? मैं आपको पूरा प्रॉम्प्ट इस वजह से मैं लिख के बता रहा हूँ ताकि आपको समझ आए कि एप्लीकेशन बनाना आसान है, सिर्फ बताना मुश्किल है। बताना आ जाए बनाना आ जाएगा। Let's see. Please keep in mind to keep the encoder separate for each column as we need to inverse transform the data at the end. Pre-processing होगी जी हमारी यहाँ पे। अब हम चलते हैं जनाब मॉडल सेलेक्ट करो। Okay, and list the, okay, create, no, ask the user to select the model from the sidebar. The model should include linear regression, decision tree, random forest, and support vector machines, and same for the classification problems, and same classes of models for classification problem. ठीक है, एंड देन हमारे पास उसके बाद क्या आएगा, जब वो मॉडल सेलेक्ट कर लेगा, then train the model and, बल्कि यहाँ पे हम लिखते हैं ask the user to provide the train test split size via slider or user input function. तो हम ये भी पूछेंगे ट्रेन टेस्ट स्प्लिट साइज कितना रखना है, तो that comes here. Classification problem के लिए मॉडल हो जाएंगे, फिर train the model on the training data and evaluate on the test data. Use at least, बल्कि if the problem is a regression problem, use Mean squared error, R square score for evaluation, mean squared error, RMSE, mean absolute error, and AUC, ROC curve, and R square for evaluation. If the problem is classification, use the accuracy score, precision, recall, and F1 score for evaluation. Precision, recall, F1 score, and confusion matrix. And draw confusion matrix for evaluation. Print the evaluation matrix for each model. Highlight the best model based on the evaluation matrix. Ask the user if you want to download the model. If yes, then download the model in pickle format. And then if yes, then ask the user to provide the input data and make the prediction using the best model. Provide the input data using sliders or uploaded file. लें जनाब, ये 16 लाइनों का हमारे पास 17 लाइनों का एक प्रॉम्प्ट है जिसको मैंने लिखा है, टोटल 21 लाइनें हैं, ठीक है। यहाँ तक आपको क्लियर होगी सारी बातें। अब यहाँ पे देखते हैं कि जी हमारे पास ये पूरा प्रॉम्प्ट लिखा गया है। मैं इसको करता हूँ कॉपी। कॉपी करने के बाद आ जाते हैं हम चैट जीपीटी पे और यहाँ पे मैंने 4 सेलेक्ट कर लिया हुआ है। And now I am going to provide this model. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Let's see how does it work. And अगर ये मॉडल हमें पूरी की पूरी प्रॉम्प्ट जो है उसका आंसर हमें दे देता है, देन दैट मीन्स कि हमारे पास एक प्रॉपर ऐप बन के आ जाएगी। और मुझे पता है इसने पहले मिन्नतें डालनी है कि मल्टी स्टेप प्रोसेस है, below is the high level example, फिर उसने रोले डालने कि ये नहीं हो रहा, वो नहीं हो रहा, फलां नहीं हो रहा, so please give me some time, give me some sunshine, वही हिसाब हो जाना है। बट यू विल सी कि हमारे पास यहाँ पे पहले वो फंक्शन डिफाइन कर रहा है और मैं सिर्फ प्रॉम्प्टिंग यूज़ करूँगा, यहाँ पे अपनी कोडिंग की स्किल्स बहुत कम यूज़ करने वाला हूँ। फंक्शन आ रहा है, इफ़ क्लासिफिकेशन की प्रॉब्लम है तो लेबल इनकोडर यूज़ हो रहा है, ठीक है। Function to train and evaluate, main function आपके पास आ गया।
ये जो भी कर रहा है मैं कुछ नहीं इसके बारे में बोलूँगा इस वक्त, बिकॉज वी विल सी कि ये हमारे पास क्या क्या इंफॉर्मेशन एट द एंड आती है इस ऐप को बनाने के लिए। सिर्फ वर्क फ्लो आपने बताना है और ये आपके पास चैट जीपीटी साहिब काम कर रहे हैं। ये खूबी है जी चैट जीपीटी फोर की कि इट कैन जनरेट एक अच्छा खासा कोड। होपफुली अब बस ये शोखी में ना आ जाए कि अब मुझे मेरी तारीफ़ हो गई है। देन आपको सिर्फ प्रॉम्प्टिंग आनी चाहिए। अगर ये तकरीबन आधा पौने घंटे में आप एक प्रॉम्प्ट लिखते हैं and at the end you can create a big model, believe me it can help you a lot. I know कि इसने स्टेप नंबर बारह, तेरह, चौदह और पंद्रह से सतारह ये नहीं बताया, हम इसे कह देंगे कि वो भी बताए। Show me the steps from twelve to seventeen as well in a separate code snippet which I can embed to the original one. So meanwhile मैं ये पूरे के पूरे चीज़ को यहाँ से कॉपी करता हूँ, पूरे के पूरे कोड को। यहाँ पे वापस आते हैं हम। अब मैंने यहाँ पे इसको भी सेव कर लिया, प्रॉम्प्ट को भी, इसको भी सेव कर लिया, फाइल को भी। And now I am going to create a file called app dot py. तो इसको आप एम एल ऐप डॉट पाई जो भी नाम देना है आप दे सकते हैं। तो मैंने ऐप डॉट पाई का नाम दिया है, मैं यहाँ पे इसे पेस्ट करता हूँ। ये मैंने पेस्ट कर दिया जी सारे का सारा कोड, और ये कोड मेरे पास सारे का सारा यहाँ पे आ चुका है। And I have to run this app. कैसे यार रन करूँगा, I am gonna show you again. वही चीज़ यहाँ से C D streamlit run app dot py, इसको मैंने रन किया और ये जनाबे वाला मेरे पास ऐप रन हो रही है। मीन वाइल यहाँ पे जीपीटी साहब ने आंसर दे दिया मेरे ख्याल से जो बाकी चीज़ों का है। Yes, but before that it it's taking a lot of time क्योंकि फर्स्ट टाइम रन होनी है और हमें यहाँ पे डिफरेंट किस्म की चीज़ें जो हैं वो ऐड भी करनी चाहिए। सो एस टी डॉट ये हमारे पास इसका बचा हुआ कोड है। We have to integrate this code inside. ये जो बारह से ऊपर जो हमारे पास डिफरेंट चीज़ें थी वो सारे के सारा कोड ये वाला है। तो मैं इसको एज इट इज़ उठाता हूँ और अपने कोड के अंदर एंड पे पेस्ट करने की कोशिश करता हूँ इससे पहले, क्योंकि उसने बोला था कि यहाँ पे आपने इस कोड को पेस्ट करना है। Prediction, this need to be filled with appropriate evaluation problem. अगर मैं इसको गिटहब कोपायलट को बोलूँगा ये भी इसको फिल कर देगा, but I would like to fill that by just writing the things. बल्कि अभी पहले आपको चला के देख लें कि चल भी रही है कि नहीं। लें जनाब, iterative imputer is experimental API and might change without any deprecation cycle. To use it, you need to explicitly import in enable iterative imputer from this. Okay, तो ये एक कोड में मसला था, हमने इटरेटिव इम्प्यूटर को यहाँ पे चलाया, but this was the problem. यहाँ पे मैंने ये कोड ऐड कर दिया। अब दोबारा से मैं आपको चला के देखता हूँ अगर ये मेरे पास रन करती है। जो चीज़ आप चैट जीपीटी से बनाते हैं वो भी एक चीज़ ही है, जो आप खुद से बनाते हैं वो भी एक चीज़ है, so don't worry about that. मैं यहाँ पे एग्जांपल पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद मैंने यहाँ से प्रॉब्लम सेलेक्ट की है टिप्स की, तो ये मेरे पास ऐप बन गई है। और अब मैं क्या करता हूँ, Machine Learning एप्लीकेशन हमारे पास बन गई है। ये यहाँ पे एग्जाम्पल डेटा आया है और ये डेटा की शेप है दो सौ चवालीस बाई सात। तो इस डेटा पे हमारे पास ये डेटा डिस्क्रिप्शन है, ये हमारे पास डेटा की इन्फो है which can collapse like this. आप यहाँ से अपने फीचर के कॉलम्स को सिलेक्ट करते हैं। मैं यहाँ से बेसिकली कॉलम को जो भी सिलेक्ट करना है मैं कर सकता हूँ। सेक्स का कॉलम कर लिया, टाइम का, total bill, smoker day, size, और हम टिप को यहाँ पे प्रिडिक्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो ये रिग्रेशन प्रॉब्लम है हमारे पास। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो इसने पहले क्या कहा हुआ है कि female can not be converted into this one, क्योंकि ये जो डेटा है ये ऑलरेडी हमारे पास यहाँ पे टाइटैनिक का समझ रहा था। फॉर एग्जांपल अगर मैं टाइटैनिक का डेटा सेलेक्ट करूँगा देन यू कैन सी कि हमारे पास यहाँ पे हम कॉलम सेलेक्ट करते हैं। से फॉर एग्जांपल सर्वाइव्ड को हमने प्रेडिक्ट करना है based on the age, sex, sibling spouse and survived, ठीक है। तो जैसे हमने ये किया तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे स्ट्रिंग जो है वो नहीं हमारे पास सेक्स का जो वो कन्वर्ट हो रहा। But here we can see कि अगर age, sibling spouse and survived हमारे पास, ये सिबलिंग स्पाउस और एज की बेस पे हम सर्वाइव्ड को प्रेडिक्ट करें, so it can ask us this thing कि आपने कौन सी स्प्लिट रखनी है। मैं इसको अ, बीस और एटी, एटी ट्वेंटी की रेशो में रख लेता हूँ। सिलेक्ट द मॉडल, मैं यहाँ से रैंडम फॉरेस्ट रिग्रेसर को सिलेक्ट करता हूँ एंड एट द एंड मेरे पास यहाँ पे कुछ भी प्रिंट नहीं हो रहा। सो आप ये देख लें कि एक ऐप बन गई है लेकिन कंप्लीट नहीं है, वो still need to work on this a lot, ठीक है। और उसके लिए हमें कोड में जाना पड़ेगा। हमारा काम जहाँ तक हो रहा है that is actually based on the functions. हमारे पास अगर क्लासिफिकेशन की प्रॉब्लम है तो क्लासिफिकेशन आ रहा है, अगर रिग्रेशन की प्रॉब्लम है तो रिग्रेशन आ रहा है। यू कैन सी दैट। अगर सर्वाइव्ड को मैं प्रेडिक्ट कर रहा हूँ, इट इज़ सेइंग कि रिग्रेशन प्रॉब्लम है, हालांकि ये क्लासिफिकेशन है बिकॉज सर्वाइव्ड जीरो वन का होता है। पहली तो ये गलती। दूसरा, अगर मैं सेक्स को प्रेडिक्ट कर रहा हूँ देन दिस इज सेइंग कि ये क्लासिफिकेशन प्रॉब्लम है, that's a good thing. So survived classification या रिग्रेशन प्रॉब्लम है या नहीं है, ये भी हमें यूज़र से पूछना चाहिए क्योंकि उसने डेटा को इनकोड करके हमें दिया है। सो, हमने अब गलतियां अपनी लिखते जाना है और उसको सुधारते जाना है। सो, हमारे लिए यहाँ पे अगर आप देखें तो we have to ask user के सर्वाइव्ड रिग्रेशन की प्रॉब्लम है या क्लासिफिकेशन की है। सो, मैं यहाँ पे जो अपना प्रॉम्प्ट था उसके अंदर ही कहता हूँ ask also please modify and ask the user to provide the information if the problem is regression or classification. Also, do not run anything until we select the columns and tell the app to run analysis. Please add one button which starts training ML models. ठीक है, अब ये जो मैंने इसके अंदर एडिशन की है, this addition can actually help you to understand कि आपने कैसे काम करना है। और ये एडिशन मैं वापस अपनी मार्कडाउन की फाइल के अंदर भी लिखने वाला हूँ। तो जो भी मेरा प्रोसीजर होगा, जो भी मैंने प्रोसीजर यहाँ पे किया है उसको मैंने यहाँ पे लिखते जाना है। मॉडिफिकेशन या फाइन ट्यूनिंग में इसे बोलते हैं, fine tuning of the model. यहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर रहा हूँ कि पहली फाइन ट्यूनिंग मैंने ये बताई है। अब फाइन ट्यूनिंग बताने के बाद आप देख रहे हैं कि ये अब यहाँ पे अपना काम कर रही है। To accommodate your request I have modified the code, include this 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 blah blah blah, right. तो आपको समझ आ गई है। एक और चीज़ हमने यहाँ पे लिखनी है मॉडिफिकेशन के अंदर, which I am going to write as a modification number two.
टू नंबर पे वो ये होगी, please also use cache for data and models to speed up the procedure. ठीक है, ये हमने सेकंड मॉडिफिकेशन ऐड करनी है। ये कैशे का बटन जो है हमारे पास आएगा and then we have to use this code. अब देखते हैं हमारे पास क्या होता है जनाबे वाला। प्रॉम्प्टिंग के थ्रू आप ये ऐप बना रहे हैं बेसिकली, और चैट जीपीटी प्लस के थ्रू आप बना रहे हैं। यहाँ तक आपको समझ आ गई है जनाब? कोई इशू तो नहीं आ रहा यहाँ पे? I know कि आज का लेक्चर थोड़ा सा एडवांस है और थोड़ा सा डिफरेंट वे में जा रहा है as compare to our previous lectures, क्योंकि यहाँ पे हम प्रैक्टिस कर रहे हैं लाइव बैठ के। लें जनाब, ये हमने ऐप यहाँ पे मॉडिफाई कर ली है और ये मॉडिफाइड कोड हमारे पास मौजूद है। लेट्स सी, मैं इसको अगर पेस्ट करता हूँ तो हमारे पास क्या काम होता है। मैं इसको कॉपी करता हूँ, कोड के अंदर ले जाता हूँ और अपने कोड के अंदर सारे कोड को रिप्लेस कर देता हूँ। ठीक है, और जैसे मैंने कोड को रिप्लेस किया है, सारे कोड को रिप्लेस करके कंट्रोल एस दबाया। कंट्रोल एस दबाने के बाद I have to refresh this page. अब यहाँ से मैं एग्जाम्पल पे जाता हूँ, टिप्स पे जाता हूँ and we can actually see कि ऑप्शन कौन सी है। मैं यहाँ पे total bill, sex, smoker, day, time, size को सिलेक्ट करता हूँ। टोटल बिल की बजाय टिप को हम यहाँ पे लेके आते हैं और ये रिग्रेशन की प्रॉब्लम है। And now we can click on run analysis और स्टिल इनकोडिंग हमारे पास काम नहीं कर रही है, बिकॉज दिस इज थिंकिंग कि हमारे पास जो एग्जाम्पल डेटा है वो टाइटैनिक का है। मैं इसको दोबारा से सिलेक्ट कर लेता हूँ, या हमारे पास एग्जाम्पल के अंदर अगर टिप्स का डेटा भी हो, इसके अंदर भी तो है ना सेक्स, एग्जैक्टली। तो इनकोडिंग हमारी काम नहीं कर रही इस वक्त, इस वजह से हमारे डेटा के अंदर प्रॉब्लम है। सो मैं यहाँ पे टिप को सिलेक्ट करता हूँ, रिग्रेशन के एनालिसिस को रन करता हूँ। रन के बाद यहाँ पे ये एरर आ रही है। मैं ऐसे ही एरर उठाऊंगा, चैट जीपीटी में जाऊंगा, उसको बोलूँगा कि दिस इज़ द एरर।
ठीक है, अब हम एरर वाइज चलेंगे साथ साथ। प्रॉम्प्टिंग के अंदर जब आप एक काम कर रहे होते हैं तो आप एरर वाइज भी आगे आगे मूव करते हैं ताकि आप एरर को वैसे ही, अ, रिजॉल्व कर लें। अब उन्होंने बताया, मुझे पता है ये इनकोडिंग की प्रॉब्लम है और इसके लिए वी नो दैट कि we have to use label encoder या हमें वन हॉट इनकोडिंग यूज़ करनी है। सो हमारे पास यहाँ पे प्री प्रोसेस डेटा के फंक्शन जो है उसके अंदर वो गेट डमीज़ के थ्रू या लेबल इनकोडर या, अ, हमारे साथ डिफरेंट चीज़ों के थ्रू उसको रिजॉल्व करेगा। और मैं आपको वैसे भी दिखा देता हूँ जब तक वो आपको कोड दिखा रहा है। So we have to go here, जो हमारे पास प्री प्रोसेस डेटा है वहाँ से हमने फिट ट्रांसफॉर्म किया इटरेटिव इम्प्यूटर को, जिससे मिसिंग वैल्यूज इम्प्यूट हो गई हैं। एंड देन हमने यहाँ से स्केल किया है, एक्स स्केल को हो गए वो, ठीक है। एंड देन बल्कि ये एक्स के अंदर ही कन्वर्ट होना चाहिए, नहीं बल्कि इम्प्यूटेड, सही है। देन ये एक्स स्केल्ड हो गया था। इफ, हाँ इसने थोड़ा सा गलत ले लिया इसे, रिग्रेशन की प्रॉब्लम को वो रिजॉल्व ही नहीं कर रहा। सबसे पहला काम हमारा होगा pre process data X Y problem. तो हमने यहाँ पे ये इफ कंडीशन को रिमूव करना है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे only this, encode the features using label encoder if the data type of columns is categorical or object. <coughs> तो इनकोडर हमारे पास लेबल इनकोडर आ गया है, तो हम y encoded encoder fit नहीं, x को करना है, y को तो नहीं करना, x यहाँ पे हम इसको x लिख देंगे अगेन, और यहाँ पे हम x स्केल्ड दे देते हैं। और यहाँ से हमने सेलेक्ट करने थे categorical columns, X select data type include object and category, वो वाले सेलेक्ट करने हमने, और ये हैं जनाब कैटेगोरिकल कॉलम्स। तो जो भी हमारे एक्स स्केल के कैटेगोरिकल कॉलम्स हैं उनको हमने इनकोड करना है। तो इसका बेस्ट तरीका कार यहाँ पे चैट जीपीटी साहब ने भी बता दिया कि आप पहले आइडेंटिफाई कर लें प्री प्रोसेस डेटा वाले को, समथिंग लाइक ओके, सो मुझे चैट जीपीटी ने ये वाला कोड दिया है इतना सा। So I am going to add this into our categorical variable encoding system. अब उसके अंदर हम क्या करेंगे, यहाँ पे encode the features using label encoder मैंने बोला है, तो लेबल इनकोडर आ गया। ये हमारे कैटेगोरिकल कॉलम्स हैं जो हमें वहाँ पे भी बताया गया। And now we have to use column transformer, ठीक है, ताकि हम इसको वहाँ पे यूज़ कर सकें, right. Let's see, use column transformer to encode the data. तो मैं गिटहब कोपायलट का भी यहाँ से थोड़ा सा सहारा लेता हूँ ताकि ये हमारे पास अच्छे से जो ऐप है वो आ जाए। Okay, now it's working fine. तो हमारा प्री प्रोसेस डेटा है, पहले मिसिंग वैल्यूज इंप्यूट हुई हैं, ठीक है, अगर हुई कोई, देन स्केल हो जाएगा हमारे पास यहाँ पे डेटा, ठीक है। फिर हमारे पास कैटेगोरिकल कॉलम्स आ जाएंगे और कैटेगोरिकल कॉलम्स के फ़ौरन बाद categorical columns X select, uh, data type के अंदर इंक्लूड ऑब्जेक्ट एंड कैटेगरी आ जाएगा। तो जो भी हमारे कॉलम्स हैं वहाँ पे ऑब्जेक्ट और कैटेगरी के, उनको हम प्री प्रोसेसर के थ्रू यहाँ पे कॉलम ट्रांसफार्मर लगाएंगे और ट्रांसफार्मर में इनकोडर हम यूज़ करेंगे लेबल इनकोडर, कैटेगोरिकल कॉलम्स को इनकोड करना है, रिमेन को हमने पास थ्रू करवा देना है। देन एक्स इनकोडेड जो हमारे पास बचा होगा उसको हम pre processor dot fit transform करके एक्स स्केल्ड को हम एक्स इनकोडेड में कन्वर्ट कर देंगे। एंड हमारे पास जो एक्स इनकोडेड है यहाँ पे, तो हमने यहाँ से एक्स लिया और उसको एक्स इनकोडेड में कन्वर्ट कर रहे हैं एट द एंड। यहाँ पे अगर आप गौर करें, ठीक है, एक्स इनकोडेड में। सो हमने अब देखना चाहिए कि हमारे वर्क फ्लो के अंदर एक्स इनकोडेड आगे जा रहा है कि कौन सा जा रहा है। सो यहाँ पे X train Y train model dot fit X train Y train में हो जाएगा, define train and evaluate prediction model dot X test हो गया और यहाँ पे एक्स इनकोडेड है। हमें अपने पिछले कोड के अंदर सिर्फ ये पता लगाना है कि प्री प्रोसेसर हमारे पास कैसे बना हुआ था पहले।
Okay, now everything looks fine मेरी तरफ से तो, but still we can have a look कि ऐप के अंदर क्या हो रहा है। मैं इसको रिफ़्रेश करता हूँ। रिफ़्रेश करने के बाद हम एग्जांपल्स लेके आते हैं। टाइटैनिक का डेटा हमने पकड़ा, यहाँ से, अ, टाइटैनिक के बजाय टिप्स का ले लेते हैं। चूज़ कॉलम, सारे कॉलम मैं यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ। टिप को यहाँ से रिमूव करके टिप को वाई में ले आता हूँ और ये एक रिग्रेशन की प्रॉब्लम है। रन एनालिसिस करते हैं। Still the encoder is not working, there is something wrong. और वो रॉन्ग क्या है, आई कैन अंडरस्टैंड कि हम एक्स को एक्स स्केल्ड क्यों कह रहे हैं, एक्स इनकोडेड क्यों कह रहे हैं। It should be X if I am not wrong. Let's try this. Okay, example data Titanic tips, ये आ गया हमारे पास। एक हम यहाँ से लेते हैं टोटल बिल, और मैं टिप को अगर मैं रन एनालिसिस करना चाहूँ रिग्रेशन का, तो ये हमारे पास specifying the columns using strings is not supported for data frame. Okay, तो ये अभी हमारे पास स्ट्रिंग के अंदर मौजूद है, दैट्स द प्रॉब्लम। अगर मैं इसको then run analysis value error this one, मैं उसको उठाता हूँ, यहाँ पे लेके आता हूँ, कंट्रोल ए करने के बाद यहाँ पे इसको प्रिंट कर देता हूँ पूरी की पूरी ऐप के ऊपर। जैसा कि आप देख रहे हैं कि ऐप सेकंड्स में बन तो जाती है, लेकिन to optimize an app into a big app you need to work a little bit more. और हम गिटहब कोपायलट को यूज़ कर रहे हैं, यहाँ पे हो सकता है हमारे पास एरर्स इजीली आ जाएं। जो एरर्स हैं वो हमारी प्री प्रोसेस के फंक्शन के अंदर हैं, बाय द वे यहाँ पे। आई सी, ले जनाब, इसने कुछ करेक्ट किया है। अब देखते हैं कि हमारे पास ये करेक्ट हुआ है कि नहीं हुआ। ये आपके सामने दोबारा से आ गए हैं and still the same error. मैं यहाँ से एग्जाम्पल डेटा में टाइटैनिक का चूज़ करके देख लेता हूँ, और अगर मैं यहाँ पे एज की बेस पे फेयर को प्रेडिक्ट करूँ, रिग्रेशन प्रॉब्लम है, this is saying like slider min mixin dot slider got multiple values for argument value. Again same kind of error, क्योंकि अगर मैं यहाँ पे सेक्स देता हूँ एंड यू कैन सी कि अभी भी हमारे पास प्रॉब्लम है, स्टिल द इनकोडेड इशू। तो इसको हम रिजॉल्व करेंगे अपने नेक्स्ट एपिसोड के अंदर, क्योंकि रीज़न ये अभी टाइम भी काफ़ी हो गया। एंड, uh, लेट्स सी आप में से कौन इसे रिजॉल्व करता है। मैं कोड अभी अपलोड करने वाला हूँ गिटहब के ऊपर। अगर आप इसे रिजॉल्व कर लेते हैं तो आपके लिए एक सरप्राइज़ गिफ्ट है। ये ऐप जो भी बना के फाइनली कल तक सेंड करते हैं, then we can actually invite that person कि आप यहाँ पे आके हमारे साथ इसे प्रेजेंट करें, and which can actually boost your portfolio as well. Let's see कौन आप में से ये काम करता है। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें, और बेसिकली इस ऐप को आप तकरीबन एक दो दिन में भी कर सकते हैं। तो सैटरडे इवनिंग को इंशाल्लाह हम दोबारा इस पर काम कर सकते हैं। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।